अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नीलम अरशद और आप देख रहे हैं voice of Urdu. एक नज़र आज की हेडलाइंस पर। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मरीजों के लिए एक अच्छी खबर सामने आ गई। अमरीकी कंपनी की जानिब से पाकिस्तान को कोरोना वायरस के खिलाफ मुअस्सर दवाई रेमडेसिविर बनाने की इजाज़त दे दी गई। पाकिस्तानी मुआहदे के तहत एक सौ सत्ताईस दीगर ममालिक को भी ये दवा फराहम करेगा। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए सेहत डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा ने एन सी ओ सी में ब्रीफिंग के दौरान बताया कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी की मंजूरी के बाद Pakistani company B F bio sciences ये दवा बनाना शुरू कर देगी, जबकि पाकिस्तान दुनिया के इन तीन ममालिक में सहर फहरिस्त है जिनको ये दवा बनाने की इजाज़त दी गई। ये दवाई इंजेक्शन की सूरत में दस्तयाब होगी। दुनिया के एक सौ चालीस ममालिक के सरबराहान ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए वैक्सीन की मुफ्त फराहमी का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी कोरोना वैक्सीन की मुफ्त फराहमी की कॉल पर दस्तखत कर दिए। जनूबी अफ्रीका, घाना और सेनेगाल के सदूर समेत दुनिया भर के एक सौ चालीस सरबराहान ममालिक ने मुफ्त वैक्सीन की कॉल पर दस्तखत किए। कोरोना वायरस से मुतालिक national command and operation centre ने ताज़ा तरीन अपडेट जारी कर दिया। मुल्क भर में कोरोना वायरस के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद सैंतीस हज़ार दो सौ अठारह हो गई। गुज़श्ता चौबीस घंटों के दौरान एक हज़ार चार सौ तीस नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में कोरोना वायरस से सेहतयाब होने वाले मरीजों की तादाद दस हज़ार एक सौ पचपन हो गई, जबकि अमवात की तादाद आठ सौ तीन तक पहुँच गई। रियाज से लाहौर के लिए पी आई ए की खसूसी परवाज़ दो सौ पचास मुसाफिरों को लेकर रवाना हो गई। किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर कम्युनिटी वेलफेयर अताशी अब्दुल शकूर ने मुसाफिरों को रवाना किया। सोलह मई को पी आई ए की खसूसी परवाज़ मदीना मुनव्वरा से दो सौ पचास मुसाफिरों को लेकर कराची पहुंचेगी, जबकि अठारह मई को जद्दा से भी खसूसी परवाज़ फैसलाबाद के लिए रवाना होगी। पाकिस्तान में सोलह मई से अंदरून मुल्क परवाज़ें बहाल करने का ऐलान कर दिया गया। इस्लामाबाद और अल्लामा इकबाल एयरपोर्ट से हफ्ते में बत्तीस परवाज़ें चलेंगी। पेशावर एयरपोर्ट से चार और क्वेटा से हफ्ते में आठ परवाज़ें चलाने का फैसला। सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक जिन्ना एयरपोर्ट कराची से हफ्ते में अड़सठ परवाज़ें चलेंगी। पी आई ए और सीरीन एयरलाइन को अंदरून मुल्क परवाज़ें चलाने की इजाज़त दे दी गई। कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जापान हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान के लिए चार मिलियन डॉलर की इमदाद का ऐलान। इससे कबल भी जापानी हुकूमत ने यूनिसेफ और यू एन एच आर के जरिए चौंतीस लाख दस हजार डॉलर की इमदाद फराहम की है। जापानी सफ़ीर के मुताबिक इस इमदाद से कोविड नाइन्टीन के खिलाफ पाकिस्तान की सलाहियतों में इजाफा होगा, जबकि कोरोना वायरस के खिलाफ इमदाद समेत जापान मुआशी और समाजी ताउन के फ़रोग़ के लिए भी पाकिस्तान की इमदाद का अमल जारी रखेगा।
भारत में सूटकेस पर सोते बच्चे की वीडियो दुनिया भर में वायरल हो गई। लॉकडाउन के दौरान पैदल चलती अपनी वालदा के हमराह ये बच्चा दौरान सफर सूटकेस पर सोया रहा। ये बच्चा अपनी मां के साथ भारत से झांसी आठ सौ किलोमीटर का सफर तय कर रहा है। अवामी राय के मुताबिक ये वीडियो लॉकडाउन में फंसे अफराद को अपने घरों में पहुंचने से मुतालिक दरपेश मुश्किलात की अक्कासी करती है। ये थी अब तक की हेडलाइंस। मजीद खबरों के लिए हमारी website W W W dot voice of Urdu news dot N L या फेसबुक पेज पर क्लिक करें। इसके अलावा आप यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके न्यूज़ अपडेट्स ले सकते हैं। देखते रहिए voice of Urdu.